हेलो फ्रेंड्स हब अपने यूट्यूब चानल फार्मा अमंसीक्व में तो आज की इस वीडियो में हम एक फार्मसिस्ट एक्जाम का इस अपने हैं इस आह तो और यह कुशन पर मुझे और एट चाहूंगी और और इस टूडेंट खुंड और लिए सो पेपर को सैंड करने के लिए तो आज हम इस वीडियो में इस क्वेशन को डिसकस करेंगे ठीक है यह दिया चैस का असमकर 2018 का क्वेशन पेपर है तो देखते हैं इसमें फार्मेसिक किस ट्राइब की क्वेशन्स आये हुए हैं देखिए इसमें हैं टोटल जो है हंडर्ड क्व qq 2201 माक्स है मतलब की मेजर जो पॉर्ट् делать प्वेश Denn के डिजनरल के सुण के तो उप घुकी तक को भी थोड़ा समय आप लोग इनको भी देख लेन सार्व के अ के थ endeavors करें इसमें जो एक तो परेजाट करते हैं। कि मैं तो इसी स्टार्ट करते हैं देखिए व्योंटिय। लीए पत्राइट कर दियूकिद है। ठीक है उसके मैंने दो वीडियो अप्लोड कर दिए ठीक है वो उसमें मतलब इतने अच्छे सा में सी क्यूज को डिटिल एक्स्पिनेशन के साथ कवर कर लेंगे ठीक है तो वह सीरीज आपके लिए काफी बेनिफीशन कर रहे हैं ठीक है तो अगर आप लोग किसी फार्मा एक प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा ठीक है वीडियो को लाइक कीजेगा इनको शेर की जापने फ्रेंड्स कर वीडियो को शेर करना ठीक है और जो बैल आकन हो उसको प्रेस करने ताकि जो आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए देखिए लुब्रिकेंट्स क्या करते हैं रिडियूस इंटर पर्टिकुलेट्स फ्रिक्शन जो है आपका भी राइट हो जाएगा अब इन क्वेशन के लिए आपको जो सीजिस फॉलो करनी पड़ेगी उसमें हम डिटल एक्स्प्लेशन के साथ क्वेशन जिसको कर रहे ठीक है इसम इंप्रोव क्या करते हैं फ्रो प्रोपर्टी एक्साइं क्या करता है घंप्लाइड different इंटस्टाइन रैपिडली गैट अब्जोब्ड ब्रेकडाउन इन स्टमक या डिसिंटेग्रेट इंटस्टाइन तो यह क्या करते हैं तो इस इंटस्टाइन में ओके ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा और एंटारिक पोलीमर जो होते हैं वह थैलेट वाली उस होते जाए तेलेट आजएगा नेक्स्ट हैस्ट करथे ग्ल्रश क्रुचफिजझ इस प्रेश्चक्रउचर इस ब्रॉटेटक्स वह छोलेंगे डिकॉक्षण परकॉलेशन डाइजेशन यह इन फूजे तो यह होता है इस प्रोशेस को डाइजेशन ऑप्षन सी राइड हो जएगा और इसके जो अपरेटर स्था हुता है उसको नाम डाइजेस्टर होता है नेक्स है फ्लिडाइज बेट ड्रायर मेठड इस फास्टर देन डेट आट सिंट्गे इस एक कंजुगेट बेस बीच आपको पता है यह डोरी कंसेप्ट में एकसेट करते हैं यह बदेद अचस्प्ट करते हैं तो आपको एक बात यहाद रखनी है acid proton donor base proton acceptor ओके अब जो chloride जो है CL negative ये क्या पूछा इसमें conjugate base है विच आइसेड देखिए hydrochloric acid hypochloric acid hypochloric acid ननोग देबो देखिए chloride किसका conjugate base होगा देखिए इसका xcl का conjugate base होता है chloride ठीक है तो आपका answer हो जगा hydrochloric acid hydrochloric acid जो है इसका conjugate base chloride iron होता है तो आपका option यह हो जगा hydrochloric acid ओके बिल्कु सिंपल question है वैसे नेक्स्ट है अन्टेस्ट प्रोपर्टी ओफ एल्यूमिन फॉस्फेट इस दूटू देखिए प्राइमरी फॉस्फेटाइन सेकेंडरी फॉस्पेटाइन ट्रेशरी फॉस्पेटाइन एक क्वाटनरी फॉस्पेटाइन त टैल्क जो होता है वह होता है हाड्रेटेड मेगनेशियम सिलिकेट होता है तो option ए राइट हो जएगा नेक्स्ट है एंटिटोट इस अन एजेंट एट काउंटर एक्ट्स आलकली ऐसेट्स पोईजन से वीनम सो ऑप्शन सी हो जगा वीनम से अब आप लोग देखना इस question यह यह 2018 का है या भी जो 2021 का मैं चैनल पर डिसक्स कर रहा है पर वह भी आप देखना और देखना कितने questions रिपीट हो रहे हैं इसमें मैं बहुत सारे questions रिपीट हुआ है जैसे यह वाला question है यह भी आजिट रिपीट हुआ है नेक्स्ट आपका questions है which of the following is a major alkaloid of rovolphia root देखे अट्रोपीन निकोटीन पापवरीन या रिजर्पीन तो रिजर्पीन से क्या मिलता है रिजर्पीन मिलता है option D रिजर्पीन का क्वेशन काफी बार रिपीट होता है अट्रोपीन ट्रोपेन अलकलोड में आ जाएगा ओके निकोटिन टोबैकों में होता है पापवरीन पापवर सोमनी फेरम और रिजर्पीन जो है अपना इसमें रिजर्पीन प्रिंसिपल आपसे पूछा है और का source गर C religion का अच्रोपीन प्राइन फ्र प्रय की श्रीमियोर्य श्रयक कि बाजर्पीन का क्राप्षान ऑजें से प्रिंसिपल यह … का क्थार्टिक प्रोपर्टी कि SHT रिजिदें न है यह जो होता है इसकी वजन ठक्रिंस्ट होता है क्थार्टिक यह होता है उसके प्रिका प् इस्क से जुन होता है है का क्धार्टेंट होता है जिसके वजादिस मतलब कथा इसकी ओकरी सब्सक्राइ upper है तो आपका ओप्शं भी होगए रिसीनिओ के प्राइम जो आपको पता है यह ख़ेचिन नहीं को नहीं देते हैं ऑंक काफ़ी इस लिह बताना ज़रूरिध प्रोटीन को केजिन में प्रोटीन होती है केसी केजिनोजन जो होता है मिल्क के अंदर यह प्रोटियोटिक कजनों को केजन में कॉट करता है जो सोलुबल प्रोटीन होती है केजनों उसको केजन में करता है ठीक है इस देखिए ऑप्शन भी होजगा एकोटीजम को ही बोलते हैं स्टी एंथोनी फायर डिजीज ओके जो किसकी विज़ासे होगी ज्यादा ओवरीटिंग ओफ एरगट की विज़ासे हो जाएगी क्वेशन देखें नेक्स्ट है एवरेज लाइफ स्पैन पूछा आप से आर्बिसी का रैड बलड करपसल्स का पूछा आप से लैफ स्पैन कि पाउर हाउस ओफ सेल बोलते है ऑप्शन सी राइड होगा हो सेगा नेक्स्ट यह संसेशन ऐस करिए आउट बाए और प्लेटे तो इसको साइनाप्स पोलेंगे अप्षण एराइट हो जएगा नेक्स है नॉर्मल यूरीन आउटपूट है तो इस सारे क्वेशन हैं 2020 वाले पेपर में सारे आजेट रिपीट हो रुखे हैं नौर्मल यूरीन आउटपूट तो यह देखिया ऑप्षिन देख आपका मतलब रिजर्व जो बोलते हैं रिजर्व पेस्मेकर अगर पुछे तो आपका क्या है पेस्मेकर ओफ हर्ट है नेच्ट है एंडाड प्रडुक्ट ओफ फ्यूरीन मेटाबोलिज़्ट इन मैन इस क्रेटिनीं यूरिक ऐसेड जैंसिन और फोस्पैट तो ऑप्शन बी होज़ेगा यूरिक ऐसीड नेच्ट क्यलमाइन कोंटेइन सिम् कल्सिम औक्ट जिंक ओकसाइड जिंक ओकसाइड उन next zinc sulfate is used as all of the following except as astringents, dietary supplements in zinc deficiency, dental products या antidote तो देखिए accept पूछे है तो zinc sulfate को antidote as antidote use नहीं करते तो option D आपका right हो जेगा next how many permanent teeth are there 24, 28, 30, 32 simple है option D 32 next road and cones are photoreceptor, chemoreceptor, baroreceptor, audioreceptor तो यह होते है, photoreceptors होते है, option जो है आपका A right हो जेगा question देखिए next है आपका full meaning of MMR vaccine is, देखिए measles mumps and rabies, measles mumps and rota, mononucleosis, molluscum and rota या measles mumps and rubella, तो option D हो जेगा, measles mumps and rubella next है pandemic is an epidemic occurring across, small area, one country, one continent या multiple continents तो option D हो जेगा, multiple continents, okay, जो pandemic होता है, multiple country और continents में spread होता है, उसको pandemic बोलते हैं, next है, one micron is equivalent to, तो one जो micron होता है, मतलब 10 raise to minus 6 meter जो होता है न, तो यह आप से दिकी, millimeter में पूछा, ध्यान से पढ़ना question को, तो कितना millimeter हो जेगा, option D हो जेगा, 10 raise to minus 3 millimeter, ध्यान अकने, इसको option D right होगा, next है human blood flu is caused by, H1N1 influenza virus, H3N2 influenza virus, H5N1 influenza virus, H3N2, तो option C हो जेगा, H5N1 influenza virus होता है, human blood flu जो cause करता है, next है, diphtheria is caused by which group of bacteria, Clostridium, Cornebacterium, Clamidia pseudomonas, तो diphtheria का positive organism होता है, cornebacterium diphtheria होता है, option B right हो जेगा, next है, mortality is typically expressed as unit of death पर, 100 individual every year, 200 individual every year, 500 individual every year, यह option D में है, 1000 individual every year, तो option D आपका right हो जेगा, next है, insulin dependent diabetes, malatious cause due to, decrease production of insulin, increase production of insulin, decrease production of glucagon, increase production of glucagon, तो option A हो जेगा, इसमें क्या होता है, insulin का production decrease हो जाता है, option A right हो जेगा, ने सब प्रोटीन सार पोलीमर सोफ, esters, ethelines, amino acids, fatty acids, option C हो जेगा, protein जो होते हैं, amino acids से बने, मिलके बने होते हैं, next galactose is a, monosaccharide, disaccharide, polysaccharide, सुक्रोज, तो galactose, monosaccharide में आता है, glucose, manose, galactose, यह सब monosaccharides के example है, next which acid is a precursor of prostaglandins, लैक्तिक acid, pyruvic acid, formic acid, arachidonic acid, तो जो prostaglandins है, leukotriens हैं, इसमें सब के precursor होता है, arachidonic acid होता है, question देखिए, next है, milk is a complete food, but it lakes in, और low in the mineral, sodium, potassium, calcium, iron, तो यह हो जगा, milk में iron नहीं होता, option D हो जगा, ठीक है, lakes कौन सी mineral इसमें कम है, iron, ठीक है, question देखिए, next है, major intracellular cation, calcium, magnesium, potassium, sodium, तो major intracellular में, option C आजएगा, आपका potassium होता है, okay, और major extracellular cation कौन सा है, यह आप मुझे comment करके बताना, जो major extracellular cation है, okay, next है, पहले गराइस deficiency manifestation of vitamin A, niacin, pantothenic acid, bio team, तो पहले गराइस जो vitamin B3 की deficiency से होते हैं, जिसको आप niacin बोलते हैं, option B, right हो जएगा, vitamins का MCQ पकात है, vitamins के ओपर 2-3 MCQ आजाते हैं, exam में, तो vitamins को मतलब बहुत यह से पढ़ना है, मैंने वीडियो अपलोड करा हुआ है, MCQ का detail explanation के साथ, आप लोग वो देख लेना, next है, number of polypeptide chains present in hemoglobin is, 3, 4, 5 या 6, देखें, जो hemoglobin जो होता है, इसके अंदर 4 polypeptide chains होती हैं, 2 alpha होती है, 2 beta होती है, next है, quashior car is manifested due to dietary deficiency of lipids, carbohydrates, proteins, या vitamins, तो क्वाशी और कर जो होता है, किसकी deficiencies से होगा, option C proteins की, जब पोल्टाइज इस ओल्सो नोन एज ड्रोट, कैटाप्लाजमा, एंटी प्यूरिटी या बेस, जो पोल्टाइज है, कैटाप्लाजमा के लिए उसके लाटन टम्स है, बिल्कु सिंपल, और ड्रोट के लिए कौन सी लाटन टम्स होती है, होस्टास होती है, ओके, नेक्स्ट क्वेशन है, आपका, विच ओफ दे फोलूंग इस सुटेबल, वोटर, मिसिबल, सपोजिटरी बेस, देखिए, कार्बोवेक्स, पोलोथलिंग गलाइकोल, यह अंटाइसेड होता है, जो सिस्टमिक अंटाइसेड में आता है, सोडियम बाइकार्बनेट और सोडियम सिटरेट, नेक्स्ट है, विच ओफ दे फोलूंग इस रेडियो पे कंपाउंड, बेरियम सलफेट, कैल्शियम कार्बनेट, बेरियम क्लोराइड या कैल्शियम सल्फेट तो रेडियो पे कंपाउंड होता है ओप्षन ने बेरियम सल्फेट हो जाएगा क्वेशन देखें नेक्स्ट है डाय कैल्शियम फोस्पेट इस यूज़ अज़ेगा तो इसमें आपका यह डाय कैल्शियम फोस्पेट आ जाएगा ठीक है इसकी अब्रेसिव के अग्जामपल और भी देख लेएंड आप प्रेसिप्टेटिट कैल्शियम काबनेट होता है कै देखेंड डाय। इसमेंट है तो होता है इसको किसमें उस करेंगे लिए अंटी ब्लीचिंग फोता है द्रग या और सेप्टिक होता है यह एंटीसेप्टिक होता है इसे पर अकेंगई हैं यहां यह अद्धध का ति मिन होती है यह क्लीनरज कद है उसमें फासं स्क्राइब इनीबिटर होते हैं नेज़ थायो पेंटल सोडियमिस अर्मिनिस्टर्ड इंट्रमस्कुलरली इंट्रवीनस प्री र्रेक्टटली और सबकुटेनियस थायो पेंटल को इंट्रवीनस देते हैं option B हो जाएगा ओके नेक्स्ट है फिर्स्ट फामिसी काउंसिल वाज अस्टेबलिश्ट इन ओप्शन से 12 दुलाई 1954 मार्च 1948 7 अगस्त 1968 12 में 1957 फिर्स्ट फामिसी काउंसिल वाज अस्टेबलिश्ट इन अब इसका अंसर हो जागा आप यह आंसर है आप कमेंट करके आप तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना शेर करना देखे एक बात कर्ते हो जो यह आपकी प्रेविस धियर्स के फामिसी के क्वेश्ट पेपर मेंसे तैं मतलब यह तो आपका बसर अगर आपको कोई प्रिवस और का क तो चिक्राइब होते हैं अब देखे हैं इसके बाद 2021 की पेपर में देखिए इसमें से कितने लिख लीजिए या फिर वीडियो को दो से तीन बार सुनी आपको याद हो जगा वैसे ही ओके तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में ओके थैंक यू